भूखी लोमड़ी और अंगूर। किसी जंगल में एक भूखी लोमड़ी खाने की तलाश में इधर उधर भटक रही थी। बहुत दिनों से भूखी होने के कारण उसको भोजन की बहुत जरूरत थी। वह इधर उधर भटकते हुए वन में ही दूर तक आ पहुंची, मगर फिर भी उसे खाने के लिए कुछ न मिला। इतनी दूर आने के बाद वह थोड़ा और आगे तक चलने लगी और उसे बेल पर लटके हुए अंगूर दिखाई दिए। अंगूर के गुच्छे को देखते ही उसके मुंह में पानी आ गया। वह अंगूर के गुच्छों को देखते ही कहने लगी कि ये कितने स्वादिष्ट होंगे, आज तो मैं इन्हें खा कर रहूंगी। यह सोचकर वह तेजी से अंगूर की बेल की ओर पहुंची और अंगूर के गुच्छों तक पहुंचने के लिए उछलने लगी। वह बहुत देर तक कोशिश करती रही, मगर अंगूर का एक गुच्छा तो क्या, उसके हाथ एक अंगूर तक न आया। वह कभी किसी और तरीके से कूदती तो कभी किसी और तरीके से। बार बार प्रयास करने के बाद भी जब वो अंगूर के गुच्छों तक नहीं पहुंच सकी तो वह अपने मन में कहने लगी कि यह अंगूर तो खट्टे होंगे, इन्हें कौन खाएगा, मुझे इन्हें खाना शोभा भी नहीं देता है, इन्हें खाना तो मेरी शान के खिलाफ है। इतना कहते ही वह लोमड़ी वहां से चली गई। कहानी से शिक्षा: जब हम कोई कार्य करने में असमर्थ रहते हैं तो हमें उस कार्य को व्यर्थ समझकर त्यागने की बजाय उस कार्य को किसी अन्य तरीके से करना चाहिए।